नमस्कार दोस्तों, जब हम बात करते हैं यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस तो ध्यान रखिएगा भारत के अंदर जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, उन्हीं के इक्विवेलेंट होता है यूएस के अंदर, क्योंकि आपको पता होगा भारत में पार्लियामेंट्री सिस्टम चलता है, यूएस के अंदर हम प्रेसिडेंशियल सिस्टम के हिसाब से चलते हैं। तो जो प्रेसिडेंट चुन कर आते हैं, जैसे कि जो बाइडन अभी चुन कर आए हैं, तो यहाँ पर उनके पास पावर होती है कि वो जिसको चाहें यहाँ पर सेक्रेटरी अपॉइंट कर सकते हैं। जो जैसे आपने सुना होगा यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो हमारे यहाँ पर एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर होते हैं, तो सेक्रेटरी कहा जाता है और यहाँ पर मिनिस्टर कहा जाता है, दोनों एक ही है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो आपको पता है कि इस समय जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस है लॉयड ऑस्टिन, उनका भारत का दौरा इस समय चल रहा है। तो इससे जो कंक्लूसिव चीजें निकल कर आएंगी, क्योंकि ये पूरा तीन दिन का विजिट है, इसके ऊपर हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन उसके पहले ये जो पूरा विजिट है वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों यहां पर इतना ज्यादा उसको महत्व दिया जा रहा है, टाइमिंग को लेकर इतनी ज्यादा बातें क्यों कही जा रही हैं। यहां पर आप देख सकते हो कि कल ऑलरेडी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनसे वो मिल चुके हैं और यहां पर आप देख पाओगे उनके द्वारा ट्वीट भी किया गया था, pleasure to meet US Secretary of Defense Lloyd Austin today, conveyed my best wishes to President of the United States Joe Biden। और यहां पर आप देख सकते हो जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल, उनसे भी उन्होंने मुलाकात की थी। आज बताया जा रहा है कि जो राजनाथ सिंह जी हैं उनसे भी मुलाकात हुई है। तो जो भी कंक्लूसिव आएगा हम बात करेंगे, लेकिन ओवरऑल पर्सपेक्टिव से इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यूएस और भारत के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि UPSC का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर करना चाहते हैं, मजबूत करना चाहते हैं, तो आप हमारे study iq के UPSC कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर कॉम्प्रिहेंसिव वे में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, मटेरियल है, एक जगह आपको उपलब्ध करा दिया जाता है ताकि आपकी जो तैयारी है वो अच्छे से हो सके। तो यहां पर एग्जैक्टली हो क्या रहा है, तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि नाइनटीन्थ मार्च को वो आए थे और ये आपका ट्वेंटी फर्स्ट मार्च तक ये पूरा दौरा चलने वाला है। तो यहां पर जो डिफेंस सेक्रेटरी आए हैं यूएस के लॉयड ऑस्टिन, उनका ये जो दौरा है भारत के अंदर वो एक तरह से इंडिकेट करता है जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है उनका जो फोकस होने वाला है इंडो पैसिफिक रीजन को लेकर। पिछले दो तीन वर्षों से स्पेशली ट्रंप के आने के बाद इंडो पैसिफिक जो शब्द है उसका काफी इस्तेमाल होने लगा है। तो जब हम इंडो पैसिफिक की बात करते हैं तो जो हमारा पूरा इंडियन ओशन है, मतलब अफ्रीका की जो बाउंड्री है वहां से लेकर जो पूरा पैसिफिक ओशन है वो पूरा एरिया आप एक तरह से कह सकते हो, जो कि अक्सर विवाद में रहता है। यहां पर चाहे आप साउथ चाइना की सी की बात करिए, इंडियन ओशन रीजन के अंदर भी आप देखोगे तो अलग अलग यहां पर जो बेसेज हैं चाइना के द्वारा, यूके के द्वारा, अलग अलग लोग ट्राई कर रहे हैं कि यहां पर ज्यादा से ज्यादा अपने बेस को बना सके। तो अगेन ये जो इंडो पैसिफिक रीजन है ये काफी इंपॉर्टेंट है और भारत इसका एक सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है। तो ये एक तरह से आप कह सकते हो जो लॉयड ऑस्टिन का विजिट है वो एक बूस्ट देगा, एक तरह से रफ्तार देगा भारत और यूएस के डिफेंस पार्टनरशिप को लेकर, जो कोऑपरेटिव एजेंडा है। क्योंकि यहां पर हर एक देश अगर आप देखोगे एक ही चीज चाहता है, जो जो इंडो पैसिफिक रीजन है इसको हमें फ्री रखना चाहिए, प्रॉस्परस रखना चाहिए और ओपन रखना चाहिए। और ये जो एक तरह से आप कह सकते हो कि जो उल्लंघन है वो बेसिकली यहां पर चाइना कर रहा है। और इनफैक्ट इस पूरे वीडियो में आपको यही समझ में आएगा कि जो एकमात्र मुद्दा है इस समय यूएस के लिए भी या फिर बाकी देशों के लिए, वो इस समय चाइना बन चुका है। आज सुबह ही मैंने वीडियो बनाया था, आपने देखा होगा कि इवन जो यूके है वो ये कह रहा है कि वो अपने न्यूक्लियर वेपन को बढ़ाने वाला है। और वो क्यों बढ़ाएगा? क्योंकि अगेन जो चाइना का थ्रेट है। अब उस वीडियो में कई लोगों ने एक कमेंट भी किया था कि यहां पर चाइना जो है वो कैसे खतरा बन सकता है यूके के लिए। देखिए दोस्तों, आज के डेट में जो खतरा है वो सिर्फ आप ऐसे नहीं कह सकते कि आपकी लैंड बाउंड्री शेयर कर रही है तो ही आपको खतरा है। आज के डेट में जो साइबर वॉरफेयर है वो एक बहुत बड़ा गेम प्लान बन चुका है। रिसेंटली आपको याद होगा कि इल्जाम लग रहा था चाइना के ऊपर कि उसने किस तरह से मुंबई के अंदर जो पूरा ब्लैकआउट हुआ था दो घंटे के लिए, वहां पर चाइना का रोल था। तो इस तरह की चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं। तो यहां पर आप देख पाओगे कि भारत के लिए ये जो विजिट है अगेन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहां पर मिलिट्री एंगेजमेंट है, बायलैटरल डिफेंस ट्रेड हो गया, हर एक चीज को मजबूत करने के लिए हमारी जो है आसार यहां पर दिखते हैं। इनफैक्ट अफगानिस्तान को लेकर भी पहली बार यहां पर आपको याद होगा कि भारत को शामिल किया जा रहा है। जो रिसेंटली चीजें निकल कर आई थी, अफगानिस्तान का प्लान कैसे आगे बढ़ेगा, इसको यूएस ने कुछ चीजें जारी की हैं जिसमें पहली बार ऑफिशियली भारत को भी शामिल करने की बात कही गई है। तो अफगानिस्तान को लेकर भी अभी चर्चा हो सकती है। इसके अलावा आपको पता होगा कि जो ट्रेड है इंडिया और यूएस के बीच में वो पिछले कुछ वर्षों से बहुत तेजी से बढ़ा है। ऑल्दो रिसेंटली जो डेटा आया था उसमें बताया गया था कि वापस से चाइना टेक ओवर कर लिया है, लेकिन still one of the most आप कह सकते हैं टॉप डिफेंस सप्लायर्स है यूएस हमारे लिए। अब हम आते हैं कि ये जो ट्रिप है आपका लॉयड ऑस्टिन का, वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, इतना ज्यादा महत्वपूर्ण क्यों है। तो अगेन यहां पर आपको एक सिंगल चीज समझनी है, चाइना चाइना एक ऐसा सेंटर पॉइंट बन चुका है जो कि सरदर्द बन गया है सभी देशों के लिए। तो यहां पर जिस तरह का ग्लोबल राइज हुआ है चाइना का, और यहां पर इवन लॉयड ऑस्टिन ने खुद इस बात को माना है कि यहां पर हमारे पास क्रेडिटेबल डिटरेंस होना चाहिए, मतलब कि ऐसी शक्ति होनी चाहिए हर एक देश के पास ताकि चाइना अगर कोई भी कदम ले तो वो दस बार सोचे कि इस देश पर अगर हम ये चीज करेंगे तो उसके पास भी ये पावर है, वो कर सकता है। तो डेटरेंस यही होता है कि आप दूसरे कंट्री को एक तरह से रोक लेते हो पहले ही कि वो कोई कदम, गलत कदम ना उठाए। तो यहां पर लॉयड ऑस्टिन ने इस बात को माना है। In fact he was the first person in Biden administration जिन्होंने इस तरह की चीजों की बात कही थी। तो बेसिकली अब यहां पर यूएस ये चाह रहा है कि एक तरह का वेब बनाया जाए, क्लोज वेब बनाया जाए सिक्योरिटी पार्टनर्स का in the Indo Pacific region. यहां पर जो पेंटागन है, जब लॉयड ऑस्टिन निकल रहे थे, यूएस से निकल रहे थे और अलग अलग दौरे पर जाने वाले थे, उसके पहले ही यहां पर एक स्टेटमेंट भी जारी किया गया था। उस स्टेटमेंट को आप ध्यान से पढ़िए क्या बोला गया है, strong allies and partners and friends in the part of the world. तो यहां पर यूएस का क्लियर इंडिकेशन है, जो भी यहां पर चाइना के खिलाफ कदम उठा सकता है उसके साथ हमारी स्ट्रॉन्ग पार्टनरशिप होनी चाहिए, और ऑब्वियस सी बात है भारत भी इसका एक सबसे मेन पार्ट होने वाला है। तो मतलब कि ये, ये जो ओवरसीज ट्रिप कर रहे हैं इस समय डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन, उसमें अगर आप कहो तो एक सिंगल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मुद्दा है वो है आपका बीजिंग। तो अगर हम बीजिंग की बात करें तो यूएस की पॉलिसी किस तरह की होने वाली है, क्योंकि जब जो बाइडेन चुनकर आए थे तो कई लोग इल्जाम लगा रहे थे जो बाइडेन के ऊपर कि हो सकता है वो सॉफ्ट स्टैंड लेंगे चाइना को लेकर। लेकिन मैं आपको बता दूं अभी तक जिस तरह के संकेत हमें देखने को मिले हैं वो क्लियरली दिखा रहा है कि जो पहले ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन काफी टफ कदम लिया करते थे चाइना को लेकर, वो सेम चीज अभी भी रिपीट होने वाला है। लेकिन एक और अच्छी बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप क्या होता था कि वो यूनिलैटरल अप्रोच रखते थे, मतलब कि सभी कुछ वही कर देंगे, मतलब कि ऐसा सच कि यूएस अगर जो चाहेगा वो कर सकता है। तो आज के डेट में ऐसा पॉसिबल नहीं है। आज के अगर हम मल्टीलैटरल अगर हम ओवरऑल कंट्रीज की बात करें तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसलिए यहां पर जो यूएस प्रेसिडेंट हैं वो यूनिलैटरलिस्ट जो अप्रोच था पहले ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान, उसको हटाकर जो मल्टीलैटरल अप्रोच है उसको अपनाने की बात कही जा रही है। तो यहां पर आप देख सकते हो, इनफैक्ट आपने कहा क्या कभी सोचा होगा कि यूएस के द्वारा एक अलग से टास्क फोर्स बना दिया जाएगा चाइना के लिए, new defence department China task force, ये अलग से यूएस ने बनाया है जो बाइडेन के आने के बाद। इनफैक्ट इसकी पहली मीटिंग भी हो गई है। यहां पर इसका मेन मकसद यह है कि किस तरह से हम चाइना का जो एक्सपेंशनिस्ट मोड है उसको रोक सकते हैं, इसके साथ साथ जो टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस के मामले में भी चाइना को एक तरह से रोकने का काम कर सकते हैं। तो लॉयड ऑस्टिन ने इसको पहली जो मीटिंग थी वो ऑलरेडी यहां पर रख ली है। इसमें कई सारे जो कमांडर्स हैं, सिविलियन लीडर्स हैं, इंटेलिजेंस कम्युनिटी के यहां पर मेंबर्स हैं, सभी को शामिल करके इसमें एक बातचीत हो चुकी है ऑलरेडी। तो चाइना को लेकर तो आप क्लियरली कह सकते हैं कि यहां पर यूएस जो है वो काफी टफ स्टैंड लेगा और ये जो विजिट है वो चाइना को माइंड में रखते हुए ही किया जा रहा है। लेकिन अगर हम इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात करें, यहां पर जो ऑस्टिन का विजिट है वो इंडिया के साथ कौन-कौन से मुद्दे पर होने वाला है। यहां पर सबसे पहले तो यही अगेन बताया जा रहा है कि बार-बार जो डिफेंस पार्टनरशिप है वो यूएस पुश करने की कोशिश करेगा कि भारत और ज्यादा यहां पर जो आर्म्स एंड अम्यूनिशंस हैं उसको जो है आपका यूएस से खरीदने की कोशिश करें। दोनों देश ये चाहेंगे कि यहां पर जो मिलिट्री मिलिट्री एंगेजमेंट है उसको और ज्यादा बढ़ाया जाए। लेकिन यहां पर कई सारे मुद्दे हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं जो कि लॉयड ऑस्टिन के दौरे पर डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि अभी तक अगर आप पूरा ट्रेड देखोगे आर्म्स का भारत और यूएस के बीच में, तो 2007 से जो आंकड़ा है अभी तक का 21 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का है। मतलब इतने ज्यादा हमने जो आर्म्स हैं वो यूएस से ऑलरेडी खरीद चुके हैं। इसके अलावा अभी प्रेजेंट में जो मुद्दा चल रहा है, जैसे कि यहां पर सी गार्डियन के बारे में आपने सुना होगा। बेसिकली क्या हुआ था, पिछले साल नवंबर 2020 में नेवी ने यहां पर सी गार्डियन जो ड्रोन है, ये आप देख सकते हो इस तरह का ड्रोन है, तो आर्म्ड ड्रोन जो है उसको खरीदने के लिए बार बार पुश करेगा अमेरिका। और ये जो हमने ट्रायल पर लिया था एक तरह से एक साल के लीज के लिए दो, दो सी गार्डियन ड्रोन लिए थे, तो ये काफी हद तक नेवी को पसंद आ गया है। अब यहां पर क्या होने वाला है, 30 आर्म्ड ड्रोन्स जो हैं वो हम इस तरह के खरीदने वाले हैं, क्योंकि ड्रोन्स का काफी इंपॉर्टेंट रोल हो गया है और ये जो ड्रोन है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। तो यहां पर हमारी जो आर्मी है उसको 10 दिए जाएंगे, एयरफोर्स को 10 दिए जाएंगे और नेवी को यहां पर 10 दिए जाएंगे। ये टोटल कॉस्ट करीब इसकी तीन बिलियन डॉलर से भी ज्यादा बताई जा रही है। तो एक तो मुद्दा ये होने वाला है, लेट्स सी कि क्या ये हो पाता है कि नहीं, ये फाइनल हो पाती है कि नहीं डील, क्योंकि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन काफी हद तक, जब डोनाल्ड ट्रंप आए थे भारत उस समय काफी पुश किया जा रहा था कि ये जो डील है वो हो जाए, लेकिन उस समय ये हुआ नहीं था। इसके अलावा यहां पर ड्रोन के अलावा एक मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट है, यहां पर आप देख सकते हो, इसको कहा जाता है पी एट आई। ये लॉन्ग रेंज, काफी लंबे समय तक हम बेसिकली एक तरह का सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट है, नेवी का है यहां पर। तो ऑलरेडी हमारे पास बारह इस तरह के मौजूद हैं। इसके अलावा छह और बात करी जा रही है इसको खरीदने के लिए, जिसका कॉस्ट 1.8 बिलियन डॉलर बताया जा रहा है। सिर्फ यही नहीं, एक जो सबसे बड़ा मुद्दा होने वाला है दोस्तों, वो होने वाला है रशिया से जो हम एस फोर हंड्रेड ये खरीदने वाले हैं, ये जो डील हमने किया हुआ है ऑलरेडी, इसको लेकर एक सबसे बड़ा मुद्दा होगा। क्योंकि आपको याद होगा कि टर्की ने जब ये खरीदा था रशिया से, तो अमेरिका ने ऑलरेडी टर्की के ऊपर फाइनेंशियल सैंक्शंस लगा दिया है। क्यों लगा दिया है? क्योंकि यूएस के अंदर ये पर्टिकुलर लॉ है, अक्सर आप सुनते होंगे CAATSA act, countering America's adversaries through sanctions act. इसके तहत यहां पर क्या है कि जो भी अमेरिका का दुश्मन है, अगर कोई तीसरा देश उस, जैसे रशिया हो गया, उससे अगर वो कोई सामान खरीदता है डिफेंस का, तो उस तीसरे देश के ऊपर भी सैंक्शंस लग जाता है। तो यहां पर क्योंकि भारत ने ऑलरेडी डील साइन कर लिया और भारत बार बार कह रहा है यूएस से कि ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर आप देख सकते हो ये जो एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ है, ये क्या करेगा, हमें एक तरह से सुरक्षा प्रोवाइड करेगा। अगर कोई भी मिसाइल आता है तो यहां पर उसको रोकने में काफी हद तक सक्षम है। तो हमने ऑलरेडी यहां पर इसके लिए डील साइन कर ली है दो हज़ार अठारह में। तो यहां पर भारत चाहता है कि इसको लेकर जो यूएस है वो भारत के ऊपर सैंक्शंस ना लगाए। तो ऑफकोर्स ये बात है, इसको लेकर भी इस दौरे के अंदर चर्चा होने वाली है। तो ये आपका डिफेंस का कुछ मुद्दा था जो मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा अगर हम बात करें टाइमिंग, क्योंकि टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने देखा होगा एक वीक पहले की बात है, क्वाड समिट हुआ था, जहां पर जो चार देश हैं, जापान, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अमेरिका, उनकी पहली यहां पर मीटिंग हुई थी। पहली मतलब जो हेड ऑफ स्टेट होते हैं उनके द्वारा पहली बार मीट किया गया था। क्योंकि पहले अगर आप अक्सर देखोगे तो यहां पर यह होता था कि अगर चार में से तीन देश खुश हैं कि यहां पर यह होना चाहिए, इसको हम आगे बढ़ाएंगे क्वाड मीट को लेकर, लेकिन कोई एक तीसरा चौथा देश होता था जो कहता था कि नहीं अभी इसको पुश नहीं करना चाहिए। लेकिन आज का सिचुएशन ऐसा है जो हर कोई चाहता है कि यहां पर जो चारों देश हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया की बात करें, भारत की बात करें, सब चाइना से परेशान हैं। इसको लेकर ये जो मीट है अब बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और कई सारे एनालिस्ट का द्वारा बताया गया है कि ये एशिया का जो नाटो है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उसकी तरह कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलता है। लेकिन ऑफकोर्स ये बात है, जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने कहा है कि ये एक तरह का सी फोम जैसा है, जो झाग हमें देखने को मिलता है ना पानी के ऊपर कई बार, तो उस झाग की तरह मतलब एक बार के लिए निकला है वो वो खत्म हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा, ऐसा चाइना कह रहा है। लेकिन जिस तरह की यहां पर सीरियसनेस दिखाया गया है चारों देशों के द्वारा, कहीं ना कहीं ये आप कह सकते हो कि जो चाइना है उसको एक तरह से जो है गुस्सा दिलाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि आप चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री जो स्पोक्स पर्सन है उनके अगर आप बयान देखोगे, उन्होंने ऐसे ऐसे बयान दिए हैं कि ग्लोबलाइज टाइम के अंदर यहां पर छोटे छोटे ग्रुप बना लेना आइडियोलॉजी के आधार पर यह सही नहीं है, इंटरनेशनल ऑर्डर को डिस्ट्रॉय करना हुआ एक तरह से, ये आगे चलकर टोटल फेलियर हो जाएगा क्वाड जो है, ऐसा चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री का कहना है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो कोल्ड वॉर की जो मेंटालिटी है वो यहां पर देशों को हटानी पड़ेगी। तो चाइना कहीं ना कहीं काफी हद तक रैटल्ड हुआ है इस पर्टिकुलर मूव के वजह से, और अब यहां पर वापस से लॉयड ऑस्टिन का आना एक तरह से इतना जल्दी, अभी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के शुरुआत में ही इतना जल्दी आना एक तरह का संकेत देता है अगेन चाइना को, क्योंकि अल्टीमेटली मैंने आपसे बार बार बोला डिफेंस सेक्रेटरी आए हैं तो यहां पर जो सेंट्रल मुद्दा होने वाला है वो आपका चाइना ही होने वाला है। तो कंक्लूजन के आधार पर हम क्या कह सकते हैं? देखिए कंक्लूजन अल्टीमेटली यही है कि लेट्स सी कि किस तरह से चीजें टर्न आउट होती हैं, लेकिन अभी के लिए जैसे कि जो आ, हमारे इंडियन एम्बेसडर हैं वॉशिंगटन के अंदर संधू जी, उन्होंने यहां पर इसको लेकर कहा कि जो बाइडेन जो आए हैं उनका पहले से, काफी पहले समय से, जब वो वाइस प्रेसिडेंट हुआ करते थे बराक ओबामा के समय, उस समय से पीएम मोदी और जो जो बाइडेन है दोनों काफी क्लोज थे, और अभी भी ऐसा लगता है कि काफी हद तक जो रिलेशनशिप है इंडिया और यूएस के रिलेशनशिप को और ज्यादा बूस्ट मिलने वाली है। तो ये पूरा वीडियो है था दोस्तों, अभी स्टार्टिंग का फेज है, लेट्स सी कि क्या क्या चर्चा होती है, क्या चीजें सामने निकल कर आती हैं, जो भी सब्सटैंटिव चीजें होंगी उसके ऊपर हम बात करेंगे। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको जो बेस है एक तरह से, जो लॉयड ऑस्टिन आए हैं इस समय, क्या क्या चीजों के मुद्दे हैं, सभी कुछ आपको यहां पर जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले, क्योंकि अभी मैंने आपसे एस फोर हंड्रेड जो ट्रायम्फ मिसाइल है रशिया का, जो भारत ने डील किया है, उस उससे रिलेटेड मैंने दो स्टेटमेंट डाला है, क्या आप मुझे इसका राइट आंसर बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह आपको हमेशा हमारे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.